Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So today we are discussing about the atoms and molecules class 9th. ठीक है, so let's get started. तो सबसे पहले हम बात करेंगे महर्षि कणाद। तो उन्होंने आइडिया दिया था, इंडिया की फ़िलासफ़ी में काफ़ी बड़ा रोल प्ले किया है। महर्षि कणाद जो थे उन्होंने कहा, क्या कहा, ही पोस्टुलेट्स that, उन्होंने कहा if we are keep on dividing a matter, matter को हम पदार्थ कहते हैं हिंदी में, ये एक मैटर है, इसको अगर हम डिवाइड करते जाएंगे करते जाएंगे तो हमें सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल मिलेगा, लाइक this. ये हमारा स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, इसको उन्होंने नाम दे दिया परमाणु, और इसको बाद में हम जो है एटम के नाम से जानते हैं। उन्होंने कहा कि ये एक इनडिविजिबल पार्टिकल है जिसको आप डिवाइड नहीं कर सकते। फिर उसके बाद जो ग्रीक फिलोसफर्स आए डेमोक्रिटस और लिकोपियस, इन्होंने भी अपनी अपनी स्टेटमेंट्स दी एटम्स के बारे में। तो इन्होंने क्या कहा, they suggested that we we keep on dividing the matter, there comes a time no matter division of particles can take place, such particles are called atoms which means indivisible. तो इन्होंने कहा कि जब हम किसी मैटर को वही चीज़ कही कि डिवाइड करते हैं तो एक स्मॉलेस्ट स्टेज आती है जो कि फर्दर डिवाइड नहीं हो सकता और उसको हम एटम कहते हैं, जिस तरह से हमारे महर्षि कणाद ने दिया था। But all these ideas were not backed up by many experiment pieces and evidence unit until Antoine L Lavoisier provided two laws of chemical combination. तो ये आइडियाज़ तब तक ही चले जब तक जो एंटोनी एल ने लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन नहीं निकाले से निकाले थे। उनमें से कई चीज़ें बाहर आनी स्टार्ट हुई कि एटम से फर्दर डिविजिबल पार्टिकल भी है, जो कि आप नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ोगे स्ट्रक्चर ऑफ एटम में। So now we are focusing on that. तो सबसे uh, जो आपके एंटोनी एल लेवोसियर्स थे उन्होंने दो लॉ दिए थे केमिकल केमिकल कॉम्बिनेशन के। एक था आपके पास law of conservation of mass, of mass और दूसरा था लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन। तो ये दो लॉज दिए थे एंटोनी एल ने और जोसेफ प्रोस्ट ने, ठीक है। सो, अब हम इन दोनों लॉज के बारे में स्टडी करेंगे। सो, फर्स्ट आपका लॉ है law of conservation of mass. इसमें क्या कहा था, mass can neither be created nor be destroyed in a chemical reaction. कि एक केमिकल रिएक्शन में जो मास है ना ही तो वो क्रिएट हो सकता है और ना ही वो डिस्ट्रॉय हो सकता है, ठीक है, किसी केमिकल रिएक्शन में। That means इसकी एक एग्जांपल देकर आपको समझाती हूँ।
कि जो मास ऑफ रिएक्टेंट्स होगा, मास ऑफ रिएक्टेंट्स वो इक्वल होगा मास ऑफ प्रोडक्ट्स के। किस तरह से एग्जांपल लेते हैं हम, हमारे पास कोई जैसे एच टू है, वो हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन से मिलकर क्या बनता है, एच टू ओ। इनका मास जो होगा, लाइक हम एग्जांपल जस्ट ले रहे हैं, हाइड्रोजन वन ग्राम है और ऑक्सीजन भी वन ग्राम है, तो ये कितना हाइड्रो वाटर बनाएंगे, टू ग्राम बनाएंगे, ठीक है। तो यही ये लॉ आपको दिखाता है कि जो रिएक्टेंट्स का मास है वो उसके प्रोडक्ट के मास के इक्वल है। नेक्स्ट जो है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन, इसको हम लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन भी कहते हैं। इसमें क्या है, the elements are always present in a definite proportion mass in a chemical substance. तो कोई भी एलिमेंट है वो एक डेफिनेट मास से प्रेजेंट होता है, डेफिनेट उसके रेशियो होती है, वो इसमें बताया गया है। एग्जाम्पल के तौर पर हमारे पास क्या है, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है, ये एच टू ओ बनाते हैं always in a same ratio, same ratio में बनाएंगे। जैसे अगर आपके पास हाइड्रोजन वन ग्राम है और ऑक्सीजन एट ग्राम है तो वो मिलकर नाइन ग्राम वाटर बनाएंगे। ऑलवेज आपको हाइड्रोजन की ratio one is to eight ही मिलेगी, ये एक डेफिनेट है, कांस्टेंट है, यही इसकी रेशियो रहेगी। इसी तरह से हम और एग्जाम्पल ले सकते हैं इसमें अमोनिया नाइट्रोजन की, ठीक है, अमोनिया नाइट्रोजन की हम इसमें एग्जाम्पल ले सकते हैं। इसमें अमोनिया जो है वो फोर्टीन और नाइट्रोजन जो है वो थ्री ग्राम में होता है, लाइक इसमें फोर्टीन बाय थ्री रेशियो होती है इसकी, तो ये ऑलवेज कांस्टेंट रहेगी, फोर्टीन बाय थ्री रेशियो ही रहेगी, ठीक है। इसी तरह से बाकी सारी एग्जाम्पल्स भी इसमें सेम वे से आती है। सो, आगे करते हैं, आगे हमारे पास जो है टॉपिक, सो वो है एटॉमिक थ्योरी। तो एटॉमिक थ्योरी किसने दी थी? डाल्टन ने। John Dalton proposed atomic theory which acted an explanation of the above two laws. तो जो ऊपर हमने दो लॉज पढ़े हैं, law of conservation of mass और law of constant proportion, Dalton ने उन दोनों थ्योरीज को मिक्स करके एक एटॉमिक थ्योरी दी जिसको हमने डाल्टन एटॉमिक थ्योरी नेम दे दिया, ठीक है। तो उसने क्या था, उसने उसमें सिक्स पॉइंट्स दिए थे। फर्स्ट पॉइंट क्या था, the matter is made up of tiny particles called atoms that can not be divided. तो जो मैटर है वो एक छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बना है जिसको आप एटम्स कहते हो और वो डिवाइड नहीं हो सकता। ये उसने किस आ, किस लॉ से दिया है, फर्स्ट लॉ से, law of conservation of mass से। ये भी आपको याद रखना है कि कौन सा पोस्टुलेट है, किस लॉ से दिया गया है। Atoms are never formed और destroyed during the chemical reaction. तो एटम्स कभी बनते नहीं हैं या फिर कभी डिस्ट्रॉय नहीं होते किसी भी केमिकल रिएक्शन में। तीसरा पॉइंट है atoms of element exhibit same nature, they have the same size, mass and characters. तो जो एक सेम एलिमेंट्स के एटम होंगे सेम एलिमेंट लाइक आपके पास पेन है कोई, ठीक है, पेन है, उसमें सारे के सारे एटम्स एक ही साइज़ के हो गए, साइज़ भी सेम होगा, उनकी शेप भी सेम होगी, ठीक है, ऑलवेज, ठीक है, जब कोई एक सेम एलिमेंट के एटम्स होंगे। नेक्स्ट जो है फोर्थ है, atoms of a different elements exhibit variant nature, they do not have same characteristics. तो पिछले वाला जो थर्ड पोस्टुलेट था वो कह रहा था कि एक सेम एलिमेंट में जो एटम्स हो गए वो सेम होंगे। लाइक उसमें हमने पेन लिया था तो इसमें पेन एंड पेंसिल ले लेते हैं, तो पेन के जो एटम्स हो गए, ठीक है, वो स, आ, उनका साइज़, उनकी शेप, जो पेंसिल के एटम है उनके साइज़ और उनकी शेप से अलग होगा। That means pencil में और पेन में जो एटम्स हो गए वो आपस में डिफरेंट हो गए, वो सेम नहीं होंगे। फिफ्थ पोस्टुलेट है atoms form compounds by combining in a ratio of a whole number. Atoms जो है कंपाउंड्स बनाता है वूल नंबर रेशियो में। A compound contains a constant number and kinds of atom. और जो एक कंपाउंड है वो एक कांस्टेंट नंबर को कंटेन करता है और उसी तरह के एटम्स को बनाता है। तो ये थी हमारी एटॉमिक डाल्टन थ्योरी। सो अगला जो है आपका what is atom. तो एटम क्या चीज़ है? तो हम सबको पता है एटम जो है वो स्मॉलेस्ट बिल्डिंग ब्लॉक है हमारी लाइफ का। We can call atoms as a building block of matter. किसी भी मैटर का बिल्डिंग ब्लॉक है जहाँ से वो मैटर बनना स्टार्ट होता है। Just like a bricks are the building blocks of the buildings. जैसे जो आपकी ब्रिक्स है वो क्या होती है, बिल्डिंग ब्लॉक होती है, एक बिल्डिंग ब्रिक्स से ही बननी स्टार्ट होती है। The smallest particle is called atom, ये भी हम कह सकते हैं। तो ये आपका क्या हो गया, आपका एटम। सो आगे क्या है, can we see the atoms? तो हम क्या एटम्स को देख सकते हैं? सो, उसको हम सिर्फ जो है मैग्निफिकेंट ग्लास से या मैग्निफिकेट से देख सकते हैं, ठीक है, उसको हम अपनी नेक्ड आई से नहीं देख सकते, ठीक है। ये तो कि एटम्स क्या है, ठीक है, और उस जो एटम्स है वो सबसे स्मॉलेस्ट होता है और सबसे स्मॉलेस्ट एटम जो है वो हाइड्रोजन में प्रेजेंट होता है, जो कि ten the power minus ten nanometre होता है। नैनोमीटर क्या है आपका यूनिट है जिससे आप एटम्स को मेज़र करते हो। और सबसे बड़ा एटम जो है वो एप्पल में होता है, जो कि ten ratio the power one nanometre होता है। तो ये पॉइंट्स याद रखना। तो आगे आते हैं सिंबल्स ऑफ अ एटम। तो एटम के सिंबल्स किस तरह के हो सकते हैं? तो सबसे पहले इस चीज़ के बारे में डाल्टन ने बात की थी कि एटम्स को हमें सिंबल देने चाहिए। उसने इस तरह के सिंबल्स दिए थे, जैसे हाइड्रोजन का राउंड में पॉइंट, कार्बन का पूरा सर्कल फिल, ठीक है, इस तरह के उसने सिंबल्स दिए थे जो कि काफ़ी डिफ़िकल्ट थे याद रखने के लिए। डाल्टन ने ये सिंबल्स दिए थे जो कि बाद में क्या हो गए, रिजेक्ट हो गए, क्योंकि इनको याद करना काफ़ी डिफ़िकल्ट काम था। ठीक है, उसके बाद जो मॉडर्न डे सिंबल्स आए एटम के, वो क्या थे? तो जो मॉडर्न डे सिंबल्स थे वो वर्सालिस ने दिए थे। ठीक है, उस सिंबल्स में क्या होगा कि जैसे सोडियम है, सोडियम इसका सिंबल क्या है, एन ए, ये इसके लैटिन नेम से लिया गया है। ठीक है, और उसके अलावा आपके पास जो इस तरह का सिंबल आता है जो उनके लैटिन नेम से लिया गया है, सो वो आपके पास जिंक, पोटाशियम आता है, जैसे पोटाशियम को लिया गया है के, तो ये वाले सिंबल्स उनके लैटिन नेम से लिए गए हैं। उसके अलावा जो नॉर्मल सिंबल्स है जैसे हाइड्रोजन, ठीक है, इसका फर्स्ट लेटर लिया गया है सिंबल एच। ठीक है, जिंक, जिंक का फर्स्ट एंड थर्ड लेटर लिया गया है जेड एन, फिर एल्यूमिनियम का ए एल लिया गया है फर्स्ट टू लेटर्स। तो ये बर्सलिस ने कहा था कि हम एटम का क्या करते हैं, उसका फर्स्ट लेटर या फर्स्ट टू लेटर्स या फर्स्ट एंड थर्ड लेटर लेंगे, और जिसमें से फर्स्ट लेटर ऑलवेज स्मॉल होगा, सॉरी ऑलवेज कैपिटल होगा और सेकंड लेटर ऑलवेज स्मॉल होगा। ये बर्सालिस ने कहा था। तो ये कुछ सिंबल्स हैं जैसे एल्यूमिनियम का ए एल, आर्गन का ए आर, बैरियम का बी ए, ब्रोन का बी, ब्रो, ब्रोमाइन का बी आर, कैल्शियम का सी ए, कार्बन का सी, क्लोरीन का सी एल, कॉबलेट का सी ओ, कॉपर का सी you, fluorine का एफ, गोल्ड का ए यू. और गोल्ड का जो ए यू है उसके लैटिन वर्ड से लिया गया है। हाइड्रोजन का एच, आयोडाइन का आई, आयरन का एफ ई, ठीक है, लीड का P B, magnesium M G, neon N E, nitrogen N, oxygen O, potassium K, silicon S I, silver A G, sodium N A, sulphur S, uranium U और जिंक का जेड एन। तो उनके जो लैटिन वर्ड्स में है नेम क्या है, आपकी बुक में कुछ गिवन है तो वो मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कि पोटाशियम, पोटाशियम का सिंबल है के और वो लैटिन वर्ड से लिया गया है जिसका है कीलियम। ठीक है, उसके अलावा जो आपके पास आयरन का है एफ ई, तो वो उसके लैटिन वर्ड से लिया गया है जो कि है फेरम। और सोडियम का एन ए, उसका जो लैटिन वर्ड है वो है नेट्रियम। ठीक है, ये जो आपके तीन बुक में गिवन है वो मैंने उनके लैटिन नेम्स आपको बता दिए। तो अब हम नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं। ये कुछ और सिंबल्स है जो आपकी बुक में नहीं है, जैसे कि एंटीमोनी का एस बी, उनके लैटिन नेम्स है साथ में। ठीक है, ये आपको इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसको याद कर लेना। ठीक है, नेक्स्ट है एटॉमिक मास। अब एटॉमिक मास क्या चीज़ है? Since determining the mass of an individual atom was relative difficult task, तो किसी एटम का मास पता करना काफ़ी डिफिकल्ट काम है। ठीक है, relative atomic mass were determined using the law of chemical combination and the compound for formed. तो इसीलिए हम क्या करते हैं कि रिलेटिव, रिलेटिव that means जो हमने आ, अंदाजे से लगाया है, वो मास यूज़ करते हैं एटम को मेज़र करने के लिए, ठीक है। तो एटॉमिक मास यूनिट, अब एटॉमिक मास यूनिट हम यही यूज़ करते हैं। One atomic mass unit equal to exactly one twelfth of the mass of the one atom of a carbon twelve. तो हम क्या यूज़ करते हैं, जैसे कि कार्बन ट्वेल्व का वन ट्वेल्थ है मास, तो इसके रिस्पेक्ट से हम बाकी जो एटम्स हैं उनका मास मेज़र करते हैं, ठीक है। The relative atomic masses of all element have been found respect of carbon twelve. जितने भी मतलब सारे ये मासेस है इसी से मेज़र किए जाते हैं कार्बन ट्वेल्व से। ये जो है 1961 में डिस्कवर हुआ था कार्बन ट्वेल्व का, ठीक है। और ये एक स्टैंडर्ड यूनिट है, इसीलिए इसको मेज़र किया जाता है। पहले इसको लिखा जाता था ए एम यू, इसका यूनिट, अब लिखा जाता है you, unified मास, ठीक है। तो अब एटॉमिक मासेस की बारी आती है कि किस एलिमेंट के कितने एटॉमिक मासेस है, ठीक है। तो वो एटॉमिक मासेस कैसे है, जैसे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर है वन, तो उसका एटॉमिक मास क्या है वन, ठीक है। तो कार्बन, कार्बन जो है, चलो हम सीरियल वाइज करते हैं। हाइड्रोजन के बाद हीलियम, उसका एटॉमिक नंबर टू, उसका डबल कितना हो गया फोर। मतलब कि आप एग्जैक्टली ज़्यादातर एलिमेंट्स में ऐसा ही होगा, जितना उसका एटॉमिक नंबर है उससे डबल होगा। जैसे क्लोरीन है, उसका एटॉमिक नंबर क्या है आपके पास सेवनटीन, सेवनटीन एक ऑड नंबर है, तो इसका वैसे जो क्लोरीन है दो फॉर्म्स में प्रेजेंट होता है, क्लोरीन थर्टी फाइव और क्लोरीन थर्टी सेवन। तो इसका रिलेटिव मास उन्होंने लिया है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव। तो इसको किस तरह से निकालते हैं ये आपको नेक्स्ट चैप्टर में आएगा, बट आप फिलहाल इसको याद कर सकते हो कि क्लोरीन का जो एटॉमिक मास है वो थर्टी फाइव पॉइंट फाइव है। वैसे ज़्यादातर जो एलिमेंट्स हैं उनके मास डबल हो गए, ठीक है, और जो ऑड नंबर वाले हैं ज़्यादातर उनके ट्रिपल हो गए, ठीक है। ये एक टिप थी जस्ट याद करने के लिए। How do atoms exist? Atoms किस तरह से एग्जिस्ट करते हैं? Atoms form molecules and ions. तो अब छोटे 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 एटम्स मिलकर एक मॉलिक्यूल बनाते हैं या फिर एक आयन बनाते हैं। These molecules और ion aggregated large number to form the matter, और यही आयंस जो है वो लार्ज नंबर में जुड़ के क्या बनाते हैं, एक मैटर बनाते हैं जिसको हम देख भी सकते हैं, टच भी कर सकते हैं, फील भी कर सकते हैं, ठीक है। तो how will you define a molecule? अब एक मॉलिक्यूल क्या है? मॉलिक्यूल क्या है? स्मॉलेस्ट पार्टिकल है एलिमेंट का जो कि इंडिपेंडेंट है। जो एटम्स है वो इंडिपेंडेंट एग्जिस्ट नहीं कर सकते और जो मॉलिक्यूल्स है वो इंडिपेंडेंट एग्जिस्ट कर सकते हैं। अगर आपको क्वेश्चन आए Which is the smallest unit, uh, which is the smallest particle that exist independently. तो आप एटम नहीं आंसर करोगे, मॉलिक्यूल करोगे, क्योंकि ये सबसे छोटा पार्टिकल है जो कि इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है। अब मॉलिक्यूल्स जो है वो दो टाइप्स के होते हैं, मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स और मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड्स। तो मॉलिक्यूल ऑफ एलिमेंट्स क्या है, जैसे कि सेम टाइप से मिलकर बनते हैं। अ, इसमें एग्जांपल आपके पास ओ थ्री, ये मॉलिक्यूल है, ऑक्सीजन कितने, थ्री ऑक्सीजन प्रेजेंट है, बट ये है क्या, एलिमेंट का मॉलिक्यूल है, एक ही टाइप के एलिमेंट से ये बना है। अब एच टू ओ जो है वो मॉलिक्यूल ऑफ कंपाउंड है, उसमें क्या है, दो एलिमेंट्स है, ठीक है, दो तरह के एलिमेंट से मिलकर बना है, तो ये आपके पास कंपाउंड है। और जो एक ही एलिमेंट से मिलकर बना है, ओ टू हो गया, ओ थ्री हो गया, एन टू हो गए, ये सारे आपके मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट्स हैं। और जो एच टू ओ है, सी टू ओ है, सॉरी सी ओ टू है, ये क्या है आपके कंपाउंड, क्योंकि इसमें कार्बन प्लस ऑक्सीजन एक से ज़्यादा एलिमेंट्स है, ठीक है। तो आगे एटॉमिसिटी की बारी आती है। एटॉमिसिटी क्या है, the number of atom consisting molecule is known as atomicity. Simple मैंने आपको एग्जांपल दी ओ थ्री, इसमें कितने एटम्स प्रेजेंट है, तीन एटम्स प्रेजेंट है, तो ये आपकी क्या है, एटॉमिसिटी है। जैसे हमने एक और एग्जांपल ली एच टू ओ, इसमें दो इसके हैं, दो एटम्स हाइड्रोजन के हैं और एक ऑक्सीजन का है, तो इसकी एटॉमिसिटी कितनी हुई, थ्री। तो बस ये सिंपल है एटॉमिसिटी। आगे चलते हैं। सो मॉलिक्यूलर मास अगला टॉपिक है हमारा। मॉलिक्यूलर मास क्या है कि, अ, जो मॉलिक्यूल है उसका मास कितना है। The mass of a molecule of a compound is called a molecular mass. उस कंपाउंड का मास कितना है, it is the sum of the atomic masses of all the elements present in the molecule. तो ये क्या है, सम है, जितने भी एटॉमिक मासेस प्रेजेंट है मॉलिक्यूल में उनका सम है आपका molecule mass. Is that clear? आगे चलते हैं। तो मॉलिक्यूलर मास जैसे कि हाइड्रो, अ, एच टू ओ और मीथेन, इनका मॉलिक्यूलर मास बताना है हमको, किस तरह से बताएँगे। तो उन्होंने कहा है सम ऑफ, पहले हम हाइड्रोजन का निकालते हैं। हाइड्रोजन में कितने एटम्स हैं, टू एटम्स, टू मल्टीप्लिकेट हाइड्रोजन का एटॉमिक मास क्या है, atomic number one, plus oxygen का वन, ऑक्सीजन का एक एटम प्रेजेंट है और उसका एटॉमिक नंबर है आपके पास एट, टू वन ज़ा टू प्लस एट, सॉरी उसका एटॉमिक मास तो सिक्सटीन है उसका एटॉमिक मास, तो एटीन यू, इसको हम यू में यूनिफाइड मास में करते हैं, तो ये आपका एटीन यू क्या आ गया, मॉलिक्यूलर मास आ गया ऑफ वाटर। अब सी एच फोर ये आपका मीथेन है, तो सी मतलब कि सी एच फोर इस तरह से है। सी का कितना एटम है, वन एटम है, ठीक है, तो वन कार्बन का जो मास होता है एटॉमिक वो ट्वेल्व होता है, और हाइड्रोजन कितने हैं, फोर एटम्स, उनका मास वन, तो ये ट्वेल्व प्लस फोर तो ये आ गया सिक्सटीन you. तो इस तरह से हम मॉलिक्यूलर मास निकालते हैं। I hope आपको पता चल गया होगा। तो ये कुछ मॉलिक्यूलर मासेस हैं। तो जैसे हाइड्रोजन, इसके हाइड्रोजन गैस है तो दो एटम्स है, टू, उसका मास कितना होता है वन, तो उसको इससे मल्टीप्लिकेट कर दिया। इस तरह से ये सारे आपके पास गिवन है, ठीक है। इनको एक बार पढ़ना और इनको खुद समझने की ट्राई करना तो डेफिनेटली आपको समझ आ जाएंगे। नेक्स्ट है what are ions. तो आयंस क्या है? The charge species are known as ions. जैसे ये क्या है आपके पास, इस, इसके ऊपर चार्ज है तो ये आपका आयन है, ठीक है। ये है आयन, इसके ऊपर भी चार्ज है। Is that clear? तो चार्ज स्पीशीज वो होते हैं हमारे ions. Ions may consist of a single charge atoms और a group of atoms having a charge. तो वो सिंगल चार्ज में भी प्रेजेंट होते हैं और ग्रुप ऑफ चार्ज पार्टिकल्स में भी। जिसमें ग्रुप ऑफ चार्ज होता है उनको हम पॉलीएटॉमिक आयन कहते हैं, ठीक है। और आयन जो है वो भी दो तरह के होते हैं, one is the cation, other one is the anion. जो केटायन होता है वो पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल होता है और आयन जो है आपका नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल होता है, ठीक है। सो, जो कैटायन है उसकी एग्जांपल आपके पास है सोडियम, ठीक है। एनायन की एग्जांपल आपके पास है क्लोरीन, ठीक है। तो अब पॉलीएटॉमिक आयन मैंने बताया था जिन पे ग्रुप ऑफ एटम्स जो कि कैरी करते हैं चार्ज वो आपका होते हैं पॉलीएटॉमिक आयन। अब आपको एग्जांपल भी चाहिए, जैसे है नाइट्रोजन क्लोरीन, नाइट्रोजन क्लोराइड, ठीक है, नाइट्रोजन क्लोराइड है, इसमें नाइट्रोजन पर क्या है पॉजिटिव चार्ज और क्लोरीन पर क्या है नेगेटिव चार्ज। तो ये ग्रुप ऑफ हो गया एटम्स का जिनके पास चार्ज है, तो ये आपका क्या है पॉलीएटॉमिक आयन। सिंपल। नेक्स्ट चलते हैं how to write the chemical formula. अब जो केमिकल फॉर्मूलाज है उनको किस तरह से लिखा जा सकता है, तो let's learn about it. Chemical formula क्या है? Chemical formula of a compound is a symbolic representation of its composition. तो उसको हम सिंबल्स में किस तरह से लिखते हैं वो आपका केमिकल फॉर्मूला है। ओके, तो let's start. एक एग्जांपल देती हूँ, जैसे हाइड्रोजन की ही एग्जांपल लेते हैं, उसका फॉर्मूला हम किस तरह से लिख सकते हैं। इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं आपके पास, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। हाइड्रोजन का जो आपके पास वैलेंसी है, इसके लिए आपको वैलेंसी की ज़रूरत है। अब वैलेंसी क्या है? The combining capacity of an element is known as valency. तो वैलेंसी आपको लर्न करनी पड़ेगी कि किसकी कितनी होती है, ठीक है। और स्ट्रक्चर ऑफ एटम में आपको डिटेल में है कि वैलेंसी किस तरह से फाइंड करते हैं। अगर आपको जानना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, मैं आपको बता दूंगी कि वैलेंसी को किस तरह से फाइंड किया जा सकता है। तो हाइड्रोजन की वैलेंसी है वन, और जो आपका ऑक्सीजन है उसकी वैलेंसी है टू, तो इसको हम करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेट, तो ये बन गया एच टू ओ, हमारे पास बन गया ना वाटर का फॉर्मूला। इस तरह से हम केमिकल फॉर्मूला को बनाते हैं। और अगर आपको वैलेंसी जाननी है तो उसके बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। Valency can be used to find out how the atoms of element will combine with the atoms of another element form chemical compound. तो वैलेंसी सिंपल वही है जो मैंने आपको बताया, आप इसको सिंपल लैंग्वेज में, लैंग्वेज में लिख सकते हो। The combining capacity of an element is known as valency. ठीक है, ये एक सिंपल लैंग्वेज में है। सो, आगे चलते हैं। आगे वैलेंसीज आपको गिवन है, इन, इस टेबल को लर्न कर लेना। हाइड्रोजन की वैलेंसी है वन, हीलियम की है ज़ीरो, लिथियम की वन, बेरिलियम की टू, बोरॉन की three, carbon four, nitrogen three, oxygen two, fluorine one, neon zero, sodium one, magnesium two and aluminium three. ये उसकी वैलेंसीज है। Next, rules to write a chemical formula. अब जो मैंने आपको केमिकल फॉर्मूला लिखकर बताया था उसके लिए कुछ रूल्स भी है, ठीक है, उसके बारे में भी पढ़ना पड़ेगा। The valencies और the charge on a ion must balance. तो जो वैलेंसीज है या उन पर जो चार्ज है वो बैलेंस्ड होता है, ठीक है। Ions formed with the polyatomic ions, जो आयंस पॉलीएटॉमिक आयन से मिलकर बने हैं उसको हम किस तरह से लिखते हैं, लाइक सोडियम हाइड्रोक्साइड, तो इसमें OH को हम लिखेंगे ब्रैकेट में, सोडियम हाइड्रोक्साइड, उनको ऑलवेज हम किस में लिखते हैं, ब्रैकेट में लिखते हैं, जो कि पॉलीएटॉमिक आयन से मिलकर बने हैं। पॉलीएटॉमिक जो ग्रुप ऑफ एटम्स है, ठीक है, जैसे कि ये वाली एग्जाम्पल बेस्ट एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है formula of a simple compound. एक सिंपल कंपाउंड का क्या फॉर्मूला होता है? The simplest compound which are made up of two different elements are called binary compound. तो जो भी आ, दो डिफरेंट एलिमेंट से मिलकर बना होता है उसको हम बाइनरी कंपाउंड कहते हैं। We write the consistent formula and their valencies. तो हम फॉर्मूला को किस तरह से लिखते हैं, उनकी वैलेंसीज के साथ लिखते हैं, जैसे मैंने पीछे आपको लिखकर बताया था। Then we must cross over the valencies of the combining atom, फिर उसको हम क्रॉस ओवर कर लेते हैं, जैसे मैंने ये एग्जांपल दी थी आपको, उसको क्रॉस कर लेना है तो आपका फॉर्मूला रेडी है, ठीक है। तो फॉर्मूला ऑफ सोडियम नाइट्रोजन लिखना है यहाँ पर। सोडियम क्या है, एन ए, नाइट्रोजन एन, ठीक है। सोडियम की वैलेंसी जो आपके पास होती है वो क्या होती है, सो, जो सोडियम की वैलेंसी होती है वो आपके पास होती है वन और नाइट्रोजन की होती है थ्री। इनको हम क्या कर देंगे? क्रॉस कटिंग। तो ये बन गया एन ए थ्री एन। ये आपका क्या हो गया? फॉर्मूला हो गया सोडियम नाइट्रेट का। ठीक है, आगे चलते हैं। How will you count an atom. तो हम एटम को किस तरह से काउंट कर सकते हैं उसके लिए काफ़ी बड़ा नंबर है, that is six point zero two multiplicate ten the power twenty three. ये आपके पास क्या है, आप किस तरह से उसको काउंट करते हो, इसको हम एवोगैड्रो नंबर कहते हैं। So we use a mole, उसके लिए हम मोल यूज़ करते हैं। वन मोल जो है वो इक्वल है इतने पार्टिकल्स के six point zero two two ten the power twenty three इन पार्टिकल्स के इक्वल है, इसको हम कहते हैं one mole. How a mole can be persist, किस तरह से एक मोल काम करता है। One mole of any species, atom, molecules, ions और a particle is quantity in a number having a mass equal to the atomic और the molecular mass in a grams. तो ये इक्वल होगा जो मास के और उनके मॉलिक्यूलर मास के जो कि ग्राम में है। ठीक है, तो एक टर्म यहाँ पर आपको पूछी जा सकती है, what is gram atomic mass. तो ग्राम एटॉमिक मास क्या है, तो आपको सिंपल डेफिनेशन देनी है, the mass in grams is called gram atomic mass. जैसे हम इसको यू में मेजर करते हैं ना, जैसे सिक्सटीन या एटीन you, ठीक है, यूनिफाइड मास। तो जहाँ पर एटीन ग्राम होगा वो आपका ग्राम एटॉमिक मास होगा, सिंपल। ठीक है, अब वन मोल इसके इक्वल होता है relative mass in grams, grams में। ठीक है, सो इसके कुछ फॉर्मूलाज हैं, हम किस तरह से मोल्स को कैलकुलेट करते हैं। नंबर ऑफ मोल्स, अगर आपको सब्सटेंस गिवन है उस substance over molar mass, molar mass जो उसका मास है, ठीक है, और या फिर अगर उसके पार्टिकल्स गिवन है तो particles divided by Avogadro number. जैसे कि आपको मास गिवन है तो आपको 18 मास गिवन है, उसको आप डिवाइड कर दोगे उसके मोलर मास से। हम ले लेते हैं ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का मोलर मास क्या है 16, तो इसको डिवाइड करके जो आंसर आएगा वो आपका मोल्स हो गए। अगर आपको पार्टिकल्स गिवन है लाइक three point zero two two ten the power twenty, तो आप उसको एवोगैड्रो नंबर से डिवाइड करोगे जो कि क्या है six point zero two two ten the power twenty three. तो इस तरह से डिवाइड करोगे। अगर उसका मास गिवन है तो इस तरह से डिवाइड करोगे। ये दो सिंपल फॉर्मूला है मोल निकालने के। तो उसके अलावा जो आपको इस चैप्टर में फॉर्मूला है वो यहाँ पर गिवन है मास। तो मास का अगर आपको मास निकालना है तो molar mass by number of moles, ये सारे फॉर्मूलाज उन दो से ही बने हैं। जैसे आपको एग्जांपल देती हूँ, मास है तो ठीक है, मास निकालना है तो इनको क्रॉस मल्टीप्लिकेट हो जाएगा, मास, ये नंबर ऑफ मोल्स इधर जाकर क्या हो जाएंगे, मल्टीप्लिकेट बाय मोलर मास। सारे फॉर्मूलाज इन दो फॉर्मूलेस में से ही मिलकर बने हैं। अब नंबर ऑफ मोल्स, ठीक है, अगर आपको पार्टिकल्स गिवन है तो ये हमने पीछे ही पढ़ा, ये वाला फॉर्मूला वही है। नंबर ऑफ एटम्स निकालने हैं तो given mass molar mass multiplicate by Avogadro number. अगर नंबर ऑफ molecules निकालने हैं, given mass molar mass multiplicate by Avogadro number. और द नंबर ऑफ पार्टिकल्स निकालने हैं तो, अ, मोल्स को डिवाइड कर, मल्टीप्लिकेट कर देना है एवोगैड्रो नंबर से। इन फॉर्मूलेज को अच्छे से याद कर लो ताकि आपको न्यूमेरिकल्स में कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। सो आई होप आपको ये पूरा चैप्टर समझ आ गया होगा। अ, अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। एंड होप सो अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप उसको कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। So thanks for watching.